नमस्कार दोस्तों, आज 12 फरवरी 2024 बसपा सुप्रीमो Mayawati और भीम आर्मी चीफ Chandrashekhar Azad से जुड़ी आज की तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। सभी छोटी बड़ी खबरों को विस्तार से जानेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप सच्चे अम्बेडकरवादी हैं तो कमेंट बॉक्स में जय भीम लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुजन समाज के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सबसे पहली बड़ी खबर की अगर हम बात करें तो 2024 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जिस तरीके से नगीना से लड़ रहे Chandrashekhar Azad का झलका दर्द, बोले मुझे विपक्ष ही हरा रहा है। चुनावी रण में अकेले पड़ गए हैं Chandrashekhar Azad, नहीं है कोई गठबंधन का साथ। जी हाँ मित्रों, आप सभी को पता होगा कि जिस तरीके से अखिलेश यादव हों या जयंत चौधरी ने किनारा कर लिया है, जयंत चौधरी एनडीए गठबंधन में शामिल हो चुके हैं। इसको लेकर अब Chandrashekhar Azad का बड़ा बयान आया है। उन्होंने कहा कि जो सीट खतौली की 2022 में हारने वाले थे, हार गए थे और आपको बता दें कि तमाम पहले कोशिशें करी 2014 में 19 में लोकसभा के चुनाव हुए, तब खतौली की सीट हारते रहे। लेकिन जब Chandrashekhar Azad ने वहां पर प्रचार किया तो वो हारी हुई सीट उनको जिताकर दिलाई। लेकिन आज जयंत चौधरी बीजेपी के साथ चले गए हैं। इसको लेकर Chandrashekhar Azad ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि मुझे विपक्ष ही हरा रहा है और विपक्ष मेरे साथ नहीं है। जो खुद को बीजेपी से लड़ने वाले बताते हैं वो बीजेपी से ही मिल चुके हैं। इस तरीके का बयान Chandrashekhar Azad की तरफ से निकलकर सामने आया है। लेकिन फिर भी Chandrashekhar Azad नगीना की लोकसभा सीट में अकेले दमखम के साथ मैदान में प्रचार प्रसार जोरों शोरों से कर रहे हैं। इसके अलावा अगली बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है बसपा सुप्रीमो Mayawati को लेकर। आपको बता दें कि बसपा सुप्रीमो Mayawati को लेकर अब कांग्रेस नेता और सहारनपुर से मुस्लिम समाज के बड़े नेता इमरान मसूद का बड़ा बयान आया है। इमरान मसूद ने कहा कि बहन जी को कांग्रेस पार्टी के साथ आना चाहिए और बहन जी के बिना कांग्रेस पार्टी भी चुनाव उतना अच्छे तरीके से नहीं जीत पाएगी जितना गठबंधन के साथ जीत पाएगी। ये बात बोली है। उन्होंने कहा कि बहन जी का जो वोट प्रतिशत है वो अगर कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में तो शायद बहन जी को अपना वोट बैंक साधना मुश्किल हो जाएगा। ये बात इमरान मसूद ने बोली है। मीडिया चैनल से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि चाहे अखिलेश यादव हों या बसपा सुप्रीमो Mayawati, तमाम पार्टियों को कांग्रेस से गठबंधन करना चाहिए और चुनाव लड़ना चाहिए। ये बड़ी बात आपको बता दें कि इमरान मसूद के द्वारा बोली गई है। इसके अगली बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। 15 फरवरी को सहारनपुर में भीम आर्मी ने बुलाई बड़ी महापंचायत। Chandrashekhar Azad और आजाद समाज पार्टी भीम आर्मी के देश भर से कार्यकर्ता होंगे एकत्रित। होगी दलित समाज पर हो रहे अन्याय अत्याचार के खिलाफ सहारनपुर में बड़ी महापंचायत। जी हाँ मित्रों, आप सभी को पता ही होगा कि लगातार देश भर में और खासकर उत्तर प्रदेश में दलित समाज पर अन्याय अत्याचार की खबरें रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। चाहे वो भीम आर्मी के नेताओं के साथ मारपीट का मामला हो या बाबा साहब अंबेडकर की प्रतिमाओं को तोड़ना हो, उन पर कालिख पोतना हो, या फिर आपको बता दें कि जिस तरीके से दलित समाज की बहन बेटियों के साथ खुलेआम बलात्कार की, शोषण की खबरें आती हैं, आपको बता दें कि हत्या की हत्या की खबरें आती हैं, इस तरीके की तमाम घटनाओं को लेकर अब भीम आर्मी के नेतृत्व में बड़ी महापंचायत सहारनपुर में बुलाई गई है। भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी के द्वारा यह बड़ी महापंचायत आपको बता दें कि 15 फरवरी को सहारनपुर में रखी गई है, जिसमें Chandrashekhar Azad और देश भर से दलित समाज के, बहुजन समाज के लोग एकत्रित होंगे। ये बड़ी खबर है कि 15 फरवरी को सहारनपुर में होगी बड़ी महापंचायत। इसके अलावा अगर हम अगली बड़ी खबर की बात करें तो आप बसपा सुप्रीमो Mayawati ने बीएसपी के बड़े नेता मुनकाद अली को दी है बड़ी ज़िम्मेदारी। जी हाँ मित्रों, आप सभी को पता होगा कि लोकसभा चुनाव से पहले ही बसपा में बड़े फेरबदल होना शुरू हो चुका है। अब आगरा और कानपुर के प्रभारी रहे आपको बता दें कि मुनकाद अली को अब मेरठ मंडल का भी प्रभारी बना दिया है। यानी कि अब आगरा, कानपुर और मेरठ मंडल तीन आपको बता दें कि मंडलों की ज़िम्मेदारी मुनकाद अली को बसपा ने दी है। बहन जी ने बड़ी भरोसा जताते हुए मुनकाद अली को अब मेरठ मंडल की भी ज़िम्मेदारी देते हुए उन्हें प्रभारी नियुक्त कर दिया है। मुनकाद अली को मेरठ मंडल का प्रभारी बनाया गया है। बसपा से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर है। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर बसपा सुप्रीमो Mayawati पार्टी में लगातार एक के बाद एक बड़े बदलाव कर रही हैं। बीएसपी सुप्रीमो Mayawati ने राष्ट्रीय महासचिव मुनकाद अली को मेरठ मंडल का प्रभारी बना दिया है। इसके अलावा अगर हम अगली बड़ी खबर की बात करें तो आज की रात आपको बता दें कि भीम आर्मी के जिला अध्यक्ष पर जानलेवा हमला किया गया। जी हाँ मित्रों, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के जिले सोनभद्र में भीम आर्मी के जिला अध्यक्ष रविकांत पर कुछ जातिवादी सोच रखने वाले और भीम आर्मी के कार्य से घृणा करने वाले लोगों ने अचानक आपको बता दें कि भीम आर्मी के सोनभद्र से जिला अध्यक्ष रविकांत पर जानलेवा हमला किया। आपको बता दें कि रविकांत ने जैसे ही अपनी गाड़ी डिजायर का गेट खोला तो लाठी डंडे लेकर आए जातिवादी लोगों ने उन पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया। एवं रविकांत जो जिला अध्यक्ष हैं भीम आर्मी के सोनभद्र से, उनके तमाम साथी उनके साथ मौजूद थे, उन पर भी जानलेवा हमला जो है इन लोगों के द्वारा किया गया है। इसमें आज़ाद समाज पार्टी के जिला अध्यक्ष के द्वारा तमाम लोगों पर एफआईआर दर्ज कर तमाम आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग की गई है। तमाम छोटी बड़ी खबरें हमने आपको बताने की कोशिश की। फिलहाल आपको यह खबर कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।